जय हिंद दोस्तों, मैं अंकुश तोमर आपका आपके अपने YouTube channel Uday Defence Academy में स्वागत करता हूं। कैसे आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताया करें और उम्मीद करता हूं सब अच्छे होंगे, आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है सैटरडे आपके लिए स्टैटिक जीके का टाइम रखा हुआ है, अब फिक्स कर दिया है। तो आज सैटरडे है, आपके लिए हम लेके आए हैं स्टैटिक जीके पार्ट थर्ड, जिसमें आज आपके लिए स्टैटिक जीके पार्ट थर्ड में हम कराने जा रहे हैं स्पोर्ट्स के टॉप थर्टी क्वेश्चन। और स्पोर्ट्स टॉप थर्टी क्वेश्चन का ये पार्ट फर्स्ट है। एक पार्ट में और तीस क्वेश्चन स्पोर्ट्स से रिलेटेड मैं कराऊंगा, टोटल साठ क्वेश्चन होंगे स्पोर्ट्स से रिलेटेड। तो आज की क्लास को पूरा देखना, तीस क्वेश्चनों के साथ उनकी संपूर्ण जानकारी आपको लगभग पचास से साठ क्वेश्चंस आपको यहाँ पे तैयार करने को मिलेंगे। और सब चीज़ों को अच्छे से अपने नोट्स बनाते रहना और अपनी तैयारी को बेहतरीन करने के लिए बार बार इनको रिपीट करके भी आप देख सकते हैं। कोई चीज़ें ऐसी जो मिस हो जाए उसे देख सकते हैं। क्लास को पूरा किया करें, ठीक है भाई, पूरा किया करें बिल्कुल। और क्योंकि जितना आप ज़्यादा सीखेंगे उतना ही ज़्यादा आपकी एग्जाम की अच्छी तैयारी होगी। तो मैं अपने स्टैटिक जी के पार्ट थर्ड वर्ल्ड स्पोर्ट्स के टॉप थर्टी क्वेश्चंस को चलता हूँ, शुरू करता हूँ, ठीक है भाई। चलिए एक छोटी सी मोटिवेशनल लाइन, जैसे आप लोगों को मैं हमेशा शुरू करता हूँ, हमेशा शुरू करता हूँ। देखिए भाई, उड़ान तो भरना है चाहे कई बार गिरना पड़े, उड़ान तो भरना है चाहे कई बार गिरना पड़े, सपनों को पूरा करना है, सपनों को पूरा करना है चाहे खुद से भी लड़ना पड़े। तो मेरे दोस्त, मेरे प्यारे बच्चों, इसी छोटी सी मोटिवेशनल लाइन के साथ अपनी लड़ाई को लड़ते हुए आगे बढ़ते हैं और क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, गौर कीजिएगा। भाई कहता है कि under nineteen women cricket world cup दो हज़ार तेईस का आयोजन कहाँ पे होगा? दो हज़ार तेईस का आयोजन कहाँ पे होगा? ठीक है भाई, सॉरी, तो बात करेंगे दो हज़ार तेईस का आयोजन कहाँ पे होगा। Under nineteen women cricket world cup दो हज़ार तेईस का आयोजन साउथ अफ्रीका में होगा। और साउथ अफ्रीका की मैं बता दूं कि वुमेन्स के लिए अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप पहली बार होने जा रहा है, अब तक ये नहीं हुआ कभी भी। कब कब होने जा रहा है? पहली बार दो हज़ार तेईस में under nineteen women world cup cricket का साउथ अफ्रीका में होने जा रहा है, ठीक है भाई। चलिए बात करेंगे आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी दो हज़ार पच्चीस का आयोजन कहाँ पे होगा? आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी दो हज़ार पच्चीस का आयोजन कहाँ पे होगा? तो मैं बता दूं दो हज़ार पच्चीस का जो आयोजन होगा, दो हज़ार पच्चीस का जो आयोजन होगा कहाँ पे होगा भाई? पाकिस्तान में होगा। दो हज़ार सत्रह का इंग्लैंड में हुआ था, दो हज़ार सत्रह का इंग्लैंड में हुआ था जिसे पाकिस्तान ने जीता था। और दो हज़ार पच्चीस के बाद दो हज़ार उनतीस जो 2029 में होगा वो कहाँ पे होगा भाई? इंडिया में होगा। 2029 का कहाँ पे होगा? इंडिया में होगा। 2017 का इंग्लैंड में हुआ था, 2017 का इंग्लैंड में हुआ था और जीता भी किसने था? इसे इसे हटा दो, इंग्लैंड तो यहाँ लिखा हुआ है। इसे जीता था किसने? पाकिस्तान ने, चैंपियंस ट्रॉफी को भारत को फाइनल में हरा के। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। ICC T twenty world cup 2024 men's hosted by, 2024 का ICC T twenty world cup कहाँ होने जा रहा है? आपको बता दूं 2022 का कहाँ हुआ? 2022 का अभी हाल फिलहाल में संपन्न हुआ है। 2022 का कहाँ पे हुआ है? ऑस्ट्रेलिया में। 2022 का कहाँ था? ऑस्ट्रेलिया में था। 2022 का कहाँ पे था? ऑस्ट्रेलिया में था। बात करूंगा 2026 का जो होगा, 2026 का होगा इंडिया में। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2026 का इंडिया और श्रीलंका कराने जा रहा है 2026 का। ठीक है भाई, 2026 का इंडिया और श्रीलंका कराने जा रहा है। बात करते हैं 2024 की। 2024 जो कराने जा रहा है, 2024 की मेज़बानी कर रहा है यूएसए और वेस्ट इंडीज। 2024 की मेज़बानी कर रहा है भाई यूएसए और वेस्ट इंडीज। और 2028 जो है, 2028 जो है आपका जो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, 2028 जो है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, 2028 ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, यहाँ तक का डाटा है। 2028 में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होगा। चलिए, बैडमिंटन किस देश का राष्ट्रीय खेल है? राष्ट्रीय खेल के क्वेश्चन मैंने आपको कराए थे। बैडमिंटन किस देश का राष्ट्रीय खेल है आप सभी को पता होना चाहिए। किसका है भाई? इंडोनेशिया का। बैडमिंटन किस देश का राष्ट्रीय खेल है? इंडिया, सॉरी इंडोनेशिया का। इंडिया का राष्ट्रीय खेल कौन सा है भाई? हॉकी। इंडिया का राष्ट्रीय खेल हॉकी। रशिया का राष्ट्रीय खेल बैंडी। रशिया का राष्ट्रीय खेल बैंडी। और जापान के राष्ट्रीय खेल की अगर हम बात करते हैं तो जापान के राष्ट्रीय खेल की अगर बात करते हैं sumo wrestling, sumo wrestling. Japan का राष्ट्रीय खेल सुमो रेसलिंग, रशिया का बैंडी, इंडिया का हॉकी और इंडोनेशिया का बैडमिंटन। ठीक है भाई, चलो बात करते हैं बेसबॉल में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं। बेसबॉल में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? सबसे पहली बात, बेसबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है? यूएसए का। बेसबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है भाई? बेसबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है? यूएसए का। और बेसबॉल के प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ियों की संख्या होती है? बेसबॉल के प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ियों की संख्या होती है? नौ खिलाड़ियों की संख्या होती है। प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ियों की संख्या होती है मेरे भाई? नौ खिलाड़ियों की संख्या होती है। राष्ट्रीय खेल कहाँ का है? यूएसए, अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है बेसबॉल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर करते हैं। ये कहता है डर्बी कप किससे संबंधित है? डर्बी किससे संबंधित है बताओ, कराए हुए मैंने आपको। डर्बी किससे संबंधित है बहुत बात करेंगे, फटाफट से जल्दी बताएंगे। डर्बी किससे संबंधित है कमेंट करेंगे।
डर्बी कप, डर्बी कप जो है हॉर्स राइडर, घुड़ रेस, घोड़ा दौड़ से संबंधित है। डर्बी कप घोड़ा दौड़ से संबंधित है। अगर मैं बात करूंगा गोल्फ से संबंधित है राइडर कप, गोल्फ से संबंधित क्या है? राइडर कप है, गोल्फ से संबंधित राइडर कप है। अगर मैं पोलो की बात करूंगा, पोलो की भाई इजरा, पोलो की इजरा कप है और राधा मोहन है, इजरा कप है और राधा मोहन है। यहाँ से क्वेश्चन भी बनते हैं, राधा मोहन और इजरा कप पोलो के लिए, ठीक है, राधा मोहन और इजरा कप। हॉकी की बात करेंगे, हॉकी की जो है Azlan Shah, Aga Khan, major Dhyanchand. Hockey के कौन कौन से हैं? Azlan Shah, Azlan Shah, Aga Khan cup, Aga Khan cup और मेजर ध्यानचंद ट्रॉफी। ये किससे संबंधित है? हॉकी से संबंधित है, मेजर ध्यानचंद, ठीक है, हॉकी से संबंधित है। बात करते हैं हम किसकी, डर्बी कप किससे है भाई? हॉर्स, घुड़दौड़ से, हॉर्स रेस से। चलिए, आईसीसी एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय विश्व कप, ओडीआई विश्व कप 2027 पुरुष किसके द्वारा होस्ट किया जाएगा? 2027 आपको कल ही मैंने साथ करंट में बताया था कि साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया, साउथ अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया 2027 का। इंडिया 2023 अभी होने जा रहा है, 2023 अगले साल। इंडिया बांग्लादेश जो है 2031, इंडिया बांग्लादेश 2031 और इंग्लैंड वेल्स में लास्ट वर्ल्ड कप 2019 का हुआ था। इंग्लैंड वेल्स में लास्ट वर्ल्ड कप 2019 में होता, किसने जीता था? इसे इंग्लैंड ने जीता था। किसके खिलाफ था? न्यूजीलैंड के। इंग्लैंड वर्सेस न्यूजीलैंड का मैच था, जिसे जीता किसने था? इंग्लैंड ने जीता था। कहाँ हुआ था? इंग्लैंड और वेल्स में 2019 का। 2023 का भारत में, 2027 का साउथ अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया, तीन कंट्री कराने वाली अफ्रीका महाद्वीप की। ये अफ्रीका महाद्वीप की तीनों कंट्री हैं। इंडिया बांग्लादेश 2031 में। आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2022 का आयोजन, आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? अंडर 19 विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ पे हुआ? सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं कि इस विश्व कप को किसने जीता है? भारत ने जीता है। और कहाँ पे आयोजन था इसका? वेस्ट इंडीज में। कहाँ पे था 2022 का आयोजन? वेस्ट, वेस्ट इंडीज में। किसने जीता है इसे? भारत ने जीता है। किसने जीता है भाई? भारत ने। अपोजिशन टीम मुझे याद नहीं आ रही, किसने जीता है? अंडर 19 विश्व कप 2022 भारत ने जीता है, ठीक है भाई, वेस्ट इंडीज में ये हुआ था। चलिए, कहता है आईसीसी एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय विश्व कप 2025 का आयोजन किसके द्वारा किया जाएगा? आईसीसी एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय विश्व कप 2025 का आयोजन किसके द्वारा किया जाएगा? सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि भाई ये 2022 में भी हुआ है इसका। 2022 में कहाँ पे हुआ है? 2022 में हुआ है न्यूजीलैंड में। अगर मैं बात करता हूँ 2022 में कहाँ हुआ है? न्यूजीलैंड में। और न्यूजीलैंड में हुआ, जीता किसने है? ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। और 2025 का जो होगा वो कहाँ होगा? भारत में होगा। इससे आगे का डाटा नहीं है। 2025 का कहाँ होगा? भारत में होगा, जो महिला का विश्व कप है 2025 का। 2022 ऑस्ट्रेलिया ने जीता है और 2025 भारत में होने वाला है। चलिए, भारत के सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर, सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? डी। सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? डी गुकेश, डी गुकेश। अगर वर्ल्ड के सबसे कम उम्र के की बात करूं मैं, वर्ल्ड के सबसे कम उम्र के की अगर मैं बात करता हूं, अभिमन्यु मिश्रा। वर्ल्ड के सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर अभिमन्यु मिश्रा। अब ये कहाँ के हैं? अब नाम तो इनका भारतीय दिखाई दे रहा है, लेकिन भारत के कौन है? डी गुकेश है। तो ये कौन कहाँ के है भाई? ये है यूएसए का। अभिमन्यु मिश्रा कहाँ का है? यूएसए का। अभिमन्यु मिश्रा वर्ल्ड के सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर। ठीक है भाई, सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर वर्ल्ड के कौन है? अभिमन्यु मिश्रा, और भारत का डी गुकेश। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये वाला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, गौर करेंगे। ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ पे है? ग्रीन पार्क स्टेडियम सभी को पता है कानपुर में है। ग्रीन पार्क कहाँ पे है? कानपुर में है। ठीक है, और चंडीगढ़ मोहाली, न्यू चंडीगढ़ बन रहा है अब तो खैर, अब की बार जो होगा वहाँ पे न्यू चंडीगढ़ में होगा, न्यू चंडीगढ़ के नाम से है, न्यू चंडीगढ़ के नाम से है। बेंगलुरु का कौन सा है, याद है क्या भाई किसी को? पी चिदम्बरम। बेंगलुरु का याद नहीं है मुझे एग्जैक्ट, लेकिन हाँ ग्रीन पार्क कहाँ पे है? कानपुर में है। चलिए, कहता पहली इंडियन वुमेन ओलंपिक पद प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? कर्टम कर्णम मल्लेश्वरी। पहली भारतीय महिला कौन है? कर्णम मल्लेश्वरी। कौन सा पद पदक जीता था? ब्रॉन्ज। ब्रॉन्ज पदक जीता था किसमें? बॉडी बिल्डिंग में, सॉरी वेट लिफ्टिंग में। किसमें? वेट लिफ्टिंग में पहला, वेट लिफ्टिंग में पहला जीता था किसने? ब्रॉन्ज, कर्णम मल्लेश्वरी ने, कर्णम मल्लेश्वरी ने। और कर्णम मल्लेश्वरी ने जीता कब था? बात ही आती है 2000 में, सन 2000 में सिडनी में ये हो रहा था हमारा, कहाँ पे हो रहा था? सिडनी में हो रहा था ओलंपिक, और ओलंपिक सिडनी में था तो किसमें? वेट लिफ्टिंग में ब्रॉन्ज जीता था कर्णम ने। कोई भी महिला ओलंपिक में गोल्ड नहीं लेके आ पाई है, ब्रॉन्ज लेके आई थी पहली कौन? कर्णम मल्लेश्वरी। चलिए, आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2023, आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 की मेजबानी किसके द्वारा की जाएगी? 2023 की मेजबानी किसके द्वारा की जाएगी? भाई अगर 2023 की बात करते हैं आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप सबसे पहले तो वेस्ट इंडीज में हुआ था 2018 में, 2018 में वेस्ट इंडीज में हुआ था। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया में हुआ, उसके बाद किस में हुआ? ऑस्ट्रेलिया में हुआ 2020 में। और अब कहाँ होगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप महिला का? साउथ अफ्रीका में। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप महिला का कहाँ पे होगा अब? साउथ अफ्रीका में होगा। 2018 का वेस्ट इंडीज में, 2020 का ऑस्ट्रेलिया में और 23 में होगा साउथ अफ्रीका में। चलिए भाई, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ICC, ICC Indian cricket council का मुख्यालय कहाँ पे है? दुबई में। इंडियन क्रिकेट काउंसिल का मुख्यालय कहाँ पे है भाई? दुबई में। चलिए आगे बढ़ेंगे। कहता है तीरंदाजी किस देश का राष्ट्रीय खेल है? बताओ भाई। तीरंदाजी, तीरंदाजी आर्चरी किस देश का राष्ट्रीय खेल है? उससे पहले मुझे आप बांग्लादेश का बताओगे, उससे पहले मुझे आप बांग्लादेश का बताओगे कौन सा है। बांग्लादेश का आप लोगों को पता होना चाहिए कौन सा राष्ट्रीय खेल है। राष्ट्रीय खेल मैंने आपको लिखाए हुए हैं, कराए हुए हैं। तो बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल कौन सा है भाई? कबड्डी। बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? कबड्डी। बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल कौन सा है भाई? कबड्डी है। इसके बाद अगर मैं आगे बढ़ता हूँ, भूटान का कौन सा है, नेपाल का कौन सा है, भूटान का कौन सा है और नेपाल का कौन सा है? भूटान का है आपका आर्चरी, तीरंदाजी। भूटान का कौन सा है? आर्चरी। तो आपका आंसर आ चुका है भूटान। तो मुझे नेपाल का भी एक बार आप कमेंट करके बताएंगे, नेपाल का भी एक बार मुझे कमेंट करके बताएंगे, बताएंगे भाई फटाफट से नेपाल का और चाइना का, नेपाल और चाइना का फटाफट कमेंट करके बताएंगे। नेपाल का क्या होगा? वॉलीबॉल होगा, वॉलीबॉल। और चाइना का टेबल टेनिस, चाइना का टेबल टेनिस। ठीक है भाई, चलो नेपाल का वॉलीबॉल, चाइना का टेबल टेनिस। चलिए आगे बढ़ेंगे अब क्वेश्चन नंबर 16, बुल्स, बुल्स आइज किस खेल से संबंधित है? बुल्स आइज किस खेल से संबंधित है? शूटिंग से, शूटिंग से संबंधित है बुल्स आई। ठीक है भाई, शूटिंग में यूज किया जाता है बुल्स आई को। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 17, 2018 फीफा वर्ल्ड कप किस देश ने आयोजित कराया था? 2018 का फीफा वर्ल्ड कप किस देश ने आयोजित कराया था? बात आप, आपकी आती है 2018 फीफा वर्ल्ड कप की, तो बता दो किसने कराया था भाई? रशिया ने। 2018 का किसने कराया था? रशिया ने कराया था। अगर 2022 की बात करेंगे, 2022 की बात करेंगे तो कौन कराने जा रहा है, सॉरी किसने कराया 2022 का? कतर ने।
2022 का कतर ने, और 2018 2022 के बाद आपका आता 2026 का। 2026 का फीफो जो फीफो वर्ल्ड कप होगा, फीफा वर्ल्ड कप होगा कौन? यूएसए, कनाडा, यूएसए, कनाडा और मैक्सिको। अफ्रीका, ओ सॉरी, अमेरिका महाद्वीप के तीन कंट्री हैं, यूएसए, कनाडा और मैक्सिको। 2026 का फीफा वर्ल्ड कप कराने जा रही है यूएसए, कनाडा और मैक्सिको। ठीक है भाई, तीन कंट्री कराने जा रही है 2026 में। कहता है ओलंपिक, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पर है? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पर है भाई? स्विट्जरलैंड में। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में। बात करते हैं, अगर हम बात करेंगे कि जगह शहर कौन सा है, जगह शहर कौन सा है स्विट्जरलैंड में, कभी कभी क्या आ जाता है, शहर भी आ जाता है भाई। तो शहर कौन सा है, अगर हम स्विट्जरलैंड के शहर की बात करेंगे तो जो शहर है वो है लोसने। लोसने शहर कौन सा है? लोसने, लोसने है शहर। अच्छा, अगर इसके हम हेड की बात करेंगे, फीफा वर्ल्ड कप के हेड कौन है? फीफा सॉरी फीफा का federation of football international football association के हेड कौन है? फीफा का हेड, बात करते हैं हम फीफा के हेड की, तो भाई फीफा का हेड कौन है मुझे एक बार कमेंट करके बताएंगे, फीफा का हेड कौन है? तो हेड जो है थॉमस बाक, नोट कर लेंगे, हेड कौन है भाई? थॉमस बाक, हेड है थॉमस बाक। चलिए आगे बढ़ते हैं। गोल्फ किस देश का राष्ट्रीय खेल है? गोल्फ किस देश का राष्ट्रीय खेल है? जल्दी कमेंट करके बताएंगे, गोल्फ किस देश का राष्ट्रीय खेल है? गोल्फ सभी को पता होना चाहिए किसका है भाई, स्कॉटलैंड का, क्योंकि देशों के नेशनल जो राष्ट्रीय खेल है वो मैंने आपको करा चुका हूँ, स्कॉटलैंड का। ब्रिटेन की बात करते हैं तो ब्रिटेन का कौन है? क्रिकेट है। ब्रिटेन का कौन है? क्रिकेट है। न्यूजीलैंड का कौन है भाई? रग्बी है। न्यूजीलैंड का कौन है? रग्बी है। न्यूजीलैंड का कौन है? रग्बी है। और अगर ब्राजील की बात करेंगे कोपेरिया, ब्राजील की बात करेंगे कोपेरिया, ब्राजील की बात करते हैं ब्राजील की कोपेरिया। चलिए आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, पाटो किस देश का राष्ट्रीय खेल है? पाटो किस देश का राष्ट्रीय खेल है? बात आती है पाटो की, किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो भाई पाटो के बारे में अगर मैं बात करता हूं उससे पहले मैं आपसे बात करूंगा हंगरी का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? वाटर पोलो। अगर मैं हंगरी की बात करता हूं कौन सा है राष्ट्रीय खेल? वाटर पोलो। पाटो की बात करूं तो किसका है भाई? अर्जेंटीना का। पाटो की बात करूं तो अर्जेंटीना का। अफगानिस्तान का, अफगानिस्तान का खेल कौन सा है भाई? बुजुकसी। अफगानिस्तान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? बुजुकसी, बुजुकसी।
और नॉर्वे का राष्ट्रीय खेल की अगर हम बात करते हैं, नॉर्वे के राष्ट्रीय खेल की बात करते हैं स्कीइंग। नॉर्वे के राष्ट्रीय खेल की बात करते हैं स्कीइंग। नॉर्वे के राष्ट्रीय खेल की बात करेंगे skiing. Hungary water polo, Afghanistan buzkashi और पाटो किसका? अर्जेंटीना का, पाटो अर्जेंटीना का। और नॉर्वे का स्कीइंग, नॉर्वे का कौन सा भाई? स्कीइंग। ठीक है, नोट करते रहना सारी चीजों को। क्वेश्चन नंबर 21, ये कह रहा फीफा एसोसिएशन का मुख्यालय कहाँ पर है? अभी तो यही क्वेश्चन था शायद, अभी यही तो क्वेश्चन था। फीफा का मुख्यालय स्विट्जरलैंड में, फीफा का ही था क्या? एक मिनट रुको, कहाँ गया ये? ओलंपिक कमेटी का था और इसे मैं फीफा में करा दिया। ओलंपिक कमेटी का हेड ये फीफा का करा दिया। <coughs> सॉरी, ये ओलंपिक कर लो भाई, इसे करेक्शन कर लेना। ओलंपिक कमेटी का हेड है Thomas Bach, sorry Olympic committee का हेड कौन सा है भाई? थॉमस बाक है। आगे चलते हैं फीफा की ओर, तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21। फीफा का जो है ज्यूरिक में, फीफा का ज्यूरिक, फीफा का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? ज्यूरिक में है। और ये ज्यूरिक भी कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड में। ये भी कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड में है। ठीक है, ओलंपिक का भी कहाँ पे था? स्विट्जरलैंड के लोसेन में था। जो लोजेन है ये स्विट्जरलैंड में था। अभी कराया मैंने किसका? उसका ओलंपिक का। लास्ट क्वेश्चन जो अभी मैंने वापस मुड़ा हूँ, लोसेन कहाँ पे? ये भी स्विट्जरलैंड में है। किसका है? ओलंपिक का है। और ये किसका है भाई? ये फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ज्यूरिक स्विट्जरलैंड में। अगर मैं फीफा के हेड की बात करूंगा, कौन है भाई वर्तमान में फीफा का हेड? अगर मैं फीफा के हेड की बात करता हूं तो भाई हेड है ज्ञानी इन्फेंटिनो। हेड कौन है? ज्ञानी इन्फेंटिनो। ज्ञानी इन्फेंटिनो हेड कौन है? ज्ञानी इन्फेंटिनो हेड है। ठीक है भाई, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 की मेजबानी किसने की? पहले भारत, भारत ने की मेजबानी। किसने की भाई? भारत ने की। पहले इस पे बैन था लेकिन भारत ने बैन हटवा दिया। और 2022 का आयोजन कहाँ पे हुआ था? भारत में, अभी नवंबर में ही हुआ था हाल फिलहाल में। चलिए, कहता निम्न में से कौन सा पुरस्कार खेल से संबंधित नहीं है? कौन सा पुरस्कार खेल से संबंधित नहीं है? अर्जुन अवार्ड भी खेल में दिया जाता है, तो ये आंसर नहीं है हमारा।
बात करेंगे द्रोणाचार्य अवार्ड भी खेल में दिया जाता है, ये आंसर नहीं है हमारा। बात करेंगे ध्यानचंद अवार्ड, ये भी किसमें दिया जाता है? खेल में, ये नहीं हमारा। तो नॉर्मन बोरलॉग, नॉर्मन बोरलॉग किस से संबंधित है? फिर ये अगर खेल से संबंधित नहीं है तो ये भी पता होना चाहिए। नॉर्मन बोरलॉग किससे संबंधित है? अगर खेल से संबंधित नहीं है तो किससे संबंधित है? फिर ये आप लोगों को पता होगा, हरित क्रांति के जनक कौन माने जाते हैं? नॉर्मन बोरलॉग। कौन माना जाता है? हरित क्रांति का जनक नॉर्मन बोरलॉग। शुरू कब से हुई थी? 1965 से, हरित क्रांति का जनक। ठीक है भाई, नॉर्मन बोरलॉग। तो ये पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? कृषि क्षेत्र में। किस में दिया जाता है? कृषि क्षेत्र का पुरस्कार है, कृषि क्षेत्र का पुरस्कार है नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ेंगे। Question number 24, Thomas cup आ चुका, पहले भी बताया क्या मैंने किससे संबंधित है। चलो क्रिकेट के बताओ मुझे, रणजी है क्रिकेट के, रणजी है, और कौन सा है? सैयद मुश्ताक अली, सैयद मुश्ताक अली ये भी है। और क्रिकेट का कौन सा है? रणजी हो गया, सैयद सैयद मुश्ताक अली हो गया। क्रिकेट की बात करूं, ईरानी ट्रॉफी भी क्रिकेट की है, ये तो क्रिकेट की हो गई। तो थॉमस कप किससे रिलेटेड है बताओ भाई, थॉमस कप किससे रिलेटेड है? तब तक मैं आपको टेनिस का बता दूं। टेनिस के लिए रोजर कप, टेनिस के लिए कौन सा भाई आपका? रोजर कप है और डेविस कप है। टेनिस के लिए रोजर कप और डेविस कप, ये टेनिस के हो गए। बात करेंगे बास्केटबॉल से संबंधित, बास्केटबॉल से संबंधित कौन कौन सा आपका भाई? बैडमिंटन का बताओ मुझे। चलो थॉमस बैडमिंटन से रिलेटेड है, थॉमस कप किससे रिलेटेड है? बैडमिंटन से, तो आपका आंसर हो गया बैडमिंटन। अगर मैं बात करूंगा ऊबर सोफिया, ये भी किससे रिलेटेड है? बैडमिंटन से। एक ऊबर कप है, एक सोफिया कप है, ये किससे रिलेटेड है? ऊबर कप भी और सोफिया कप भी किससे रिलेटेड है? बैडमिंटन से। ठीक है भाई, आंसर क्या आ गया आपका? डी, बैडमिंटन। चलिए question number 25, Ryder cup अभी तो हुआ था थोड़ी देर पहले ही। राइडर कप किससे संबंधित है बताओ? थोड़ी देर पहले ही हुआ था। राइडर कप किससे? गोल्फ से। बताया था मैंने किससे रिलेटेड है, गोल्फ से राइडर कप। चलो फीफा महिला विश्व कप 2023, फीफा महिला विश्व कप किसके द्वारा आयोजित किया जाएगा? 2023, 2023। अगर मैं 2019 की बात करूं तो 2019 किसने करा था? जर्मनी ने या फ्रांस ने? 2023 किसने कराया था भाई? फ्रांस ने कराया था 2023, फ्रांस ने कराया था 2023। ठीक है बात। और 2023 फ्रांस ने कराया तो 2000, एक मिनट रुकना रुकना रुकना, ये मिस्टेक हो गई।
2023 कौन कराने जा रहा है और 2019 किसने कराया? 2019 कराया भाई फ्रांस ने, 2019 कराया फ्रांस ने और 2023 कराने जा रहा है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। 2023 फीफा वर्ल्ड कप जो है किसके द्वारा होगा? महिला का 2023 वर्ल्ड कप किसके द्वारा आयोजित किया जाएगा? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के द्वारा। फ्रांस में 2019 का हुआ था। क्वेश्चन नंबर 27, महिला हॉकी विश्व कप 2022 किसके द्वारा आयोजित किया गया? महिला हॉकी विश्व कप 2022 किसके द्वारा आयोजित किया गया? स्पेन और नीदरलैंड्स के द्वारा। किसके द्वारा भाई? स्पेन और नीदरलैंड्स के द्वारा। चलिए क्वेश्चन नंबर 28, फीफा बास्केट, फीबा ये क्या है? Federation of international basketball association, federation of international basketball association basketball विश्व कप 2023 किसके द्वारा आयोजित किया जाएगा? 2023 किसके द्वारा आयोजित किया जाएगा? तो 2019 का कराया था चाइना ने, 2019 का कराया था चाइना ने और 2023 कराएगा फिलीपींस, जापान और इंडोनेशिया। 2023 कराएगा फिलीपींस, जापान और इंडोनेशिया। ठीक है भाई, फिलीपींस, जापान और इंडोनेशिया। आगे बढ़ते हैं हम, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 29। कहता बीमर, यह है बीमर किस खेल से संबंधित शब्द है? बीमर आप जानते होंगे जो क्रिकेट खेलता है, क्रिकेट में जो full toss ball direct full toss डाल दी जाती है सीधी बल्लेबाज को बिना टप्पा दिए, उसे क्या बोलते हैं? बीमर। अगर कोई बॉलर दो बीमर लगा देता है तो उससे मैच से हटा दिया जाता है। दो बीमर लगाने के बाद मैच से क्या कर दिया जाता है? हटा दिया जाता है। तो किससे संबंधित है ये बीमर? क्रिकेट से संबंधित है भाई। चलिए क्वेश्चन नंबर 30, वाटर पोलो में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? सबसे पहली तो बात मुझे बताओ, वाटर पोलो किस देश का, वाटर पोलो किस देश का नेशनल खेल है, राष्ट्रीय खेल किस देश का है ये बताओ, मैं अभी करा चुका हूँ। वाटर पोलो किस देश का है भाई? हंगरी का। वाटर पोलो किस देश का खिला खेल है? हंगरी का। और प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? वाटर पोलो किस देश का राष्ट्रीय खेल है? हंगरी का। करा चुका हूं पीछे क्वेश्चनों में बता चुका हूं। प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? अगर मैं बात करूंगा प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं भाई? 7 खिलाड़ी होते हैं प्रत्येक पक्ष में। तो टोटल आपको 30 क्वेश्चनों के साथ मैक्सिमम जानकारी के साथ मैंने आपको एक क्लास पूरी कराई, मैक्सिमम जानकारी के साथ क्लास पूरी कराई। तो आपके लिए जैसा हमेशा मिलता है क्वेश्चन ऑफ द डे, हमेशा मिलता है question of the day, question of the day आपके सामने है। बैडमिंटन में नेट की जमीन से ऊंचाई क्या होती है? बैडमिंटन में नेट की जमीन से ऊंचाई क्या होती है? तो क्वेश्चन ऑफ द डे का आपको वीडियो के लास्ट में कमेंट जरूर करना है। क्लास कैसी रही ये भी कमेंट करके जरूर बताना है। ये आप लोग बताया करें, क्लास को रेस्पॉन्ड किया करें, आप लोगों का दायित्व है, इस चीज़ को पूरा करना चाहिए आपको। ठीक है भाई, चलिए खैर क्लास कैसी रही, अच्छी रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताया करें। कोई चीज़ अच्छी लगती है उसे अप्रिशिएट करना सीखिए, अप्रिशिएट करना सीखिए। ठीक है भाई, आप लोगों की बहुत मददगार साबित होगी जीवन में आगे चल के भी, फॉर योर फ्यूचर परसेप्शन। चलेंगे, आज की क्लास इतना ही। Thank you very much, take care और जय हिंद सभी को। मिलेंगे कल फिर एक नई क्लास के साथ में। Thank you very much.